MEDICAL REIMBURSEMENT CLAIM, इस वीडियो के जरिए हम आपको MEDICAL REIMBURSEMENT CLAIM के बारे में जानकारी देंगे। MEDICAL REIMBURSEMENT CLAIM, MEDICAL REIMBURSEMENT CLAIM दो तरीके से होते हैं। एक होता है ओपीडी ट्रीटमेंट का और दूसरा होता है इंडोर ट्रीटमेंट। ओपीडी यानी कि बाह्य चिकित्सा। देखिए उसकी कंडीशंस क्या है, आइए जानते हैं। JCOs और उन देयर फैमिली डिपेंडेंट जो भी हैं मेंबर्स हैं, डिपेंडेंट फैमिली मेंबर्स, वो अगर पोस्टेड है कोई ऐसे स्टेशन पर जहाँ पर कि arm force medical facility available नहीं है या फिर वहाँ पर कोई मिलिट्री हॉस्पिटल नहीं है उस एरिया में जहाँ पर वो रह रहे हैं या उसके आजू-बाजू के एरिया में या फिर उनके कैंटोनमेंट एरिया में अगर ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है तो उन्हें उस शहर के लोकल सिविल हॉस्पिटल और डिस्पेंसरी में अपना medical treatment as a out patient करवाने की सुविधा दी गई है। इसके अलावा अगर सिविल हॉस्पिटल और डिस्पेंसरी में अगर मान लीजिए वो दवाइयाँ या मेडिसिन जो आपको दी जा रही है या आपका कोई टेस्ट है वहाँ अवेलेबल नहीं है, तो आपके एएमए की सलाह पर, उनकी एडवाइस पर अगर आप जो भी खर्च करते हैं, जो आप मार्केट से लेते हैं, उसका एक्सपेंडिचर आप MEDICAL REIMBURSEMENT CLAIM OPD treatment की श्रेणी में रख के उसका कॉन्टिजेंट बिल बना के पीओ को भेज सकते हैं। आपका जो भी कंसर्न पीओ है उसको भेज सकते हैं। इंडोर ट्रीटमेंट, आइए देखते हैं कि इंडोर ट्रीटमेंट के MEDICAL REIMBURSEMENT बिल किस तरह से क्लियर होते हैं। इन केस सर्विस पर्सनल या उनकी डिपेंडेंट फैमिली अगर किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट होती हैं और उस प्राइवेट हॉस्पिटल में जो उनका इलाज होता है उसके दौरान जो खर्च होता है वो उनकी या उनकी फैमिली के द्वारा भरा जाता है, पे किया जाता है। इस कंडीशन में जो उनका क्लेम रहेगा वो वो सर्विस पर्सनल को भेजना होगा अपने उस रीजनल सीडीए में जिनके ज्यूरिडिक्शन में वो सर्विस हॉस्पिटल सिचुएटेड है। यानी कि रीजनल सीडीए के उस ऑफिस में जाएगा ये बिल आपका जहाँ पर आपने ट्रीटमेंट किया था, जिसकी ज्यूरिडिक्शन में ये हॉस्पिटल था, सिचुएटेड था। इसी तरह जो रीजनल PCDA और सीडीए के पास जब ये बिल आ जाता है आपका, तो वहाँ पर इनका ऑडिट होता है। उसके बाद एक पेमेंट अथॉरिटी इशू कर दी जाती है कंसर्न पीओ को, ताकि वो आपके अकाउंट में, आपके आईआरएलए में ये अमाउंट को क्रेडिट कर दे और इसकी सूचना आपकी यूनिट को, मतलब इंडिविजुअल की यूनिट को दे दी जाती है कि ये बिल अब क्लियर हो चुका है।